सर, मनमोहन सिंह के आज पॉलिटिकल पारी के समाप्ति की घोषणा कर दी और वो बरबोली आंटी ने गिनाया है उन्नीस सौ चौरासी से राजनीति में इस तरह से किया, उससे पहले वो रिजर्व BANK के गवर्नर थे। मनमोहन सिंह के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि आप बाथरूम में रेनकोट पहन के बहुत बढ़िया नहाते हैं। आज नहाने का भी उनका धंधा पर विराम लग गया।
नहीं नहीं, नहाने के धंधे पर तो मनीष जी 2014 में प्रधानमंत्री मोदी ने विराम लगा दिया था। वो तो 2014 के बाद फिर नहाने का काम खत्म हो गया था। वो तो उनके प्रधानमंत्रित्व काल के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि 10 साल आप जो है रेनकोट पहनकर बहुत बढ़िया आप स्नान करते थे। तो वो तो उनके उस काल के, क्योंकि कैसी लूट मार हुई, कैसा लाखों करोड़ों रुपया देश का लूटा गया, और वो मिस्टर क्लीन ही बने रहे delhi की दलाल MEDIA के लिए। बड़े काबिल, बड़े महान अर्थशास्त्री, महाअर्थशास्त्रियों के भी महाबाप एक तरह से अर्थशास्त्री का बता के और बहुत ईमानदार बता के उनको दस साल ये ढोल बजाते रहे। जबकि मैं उस एक पर हम लोग कार्यक्रम कर चुके हैं कि वो इतने ईमानदार थे कि उनको प्रधानमंत्री के रूप में जो उपहार मिले थे विदेशी अतिथियों से, वो अपने साथ लेकर वो चले गए थे। उसमें चाय के चम, चाय दान और केटली दान, दुनिया भर की चीजें थी, कालीन आलीन सब वो बटोर के ले गए थे। तो इतने ईमानदार वो थे, जिसके लिए पड़ोस में इमरान खान जेल काट रहा है, इतना बेईमान देश में वो जेल काट रहा है जहाँ लूट मार की कोई इंतहा नहीं, वहां भी इसको वो पाप है तो उसको उसको जेल हो गई। हमारे यहाँ सारा सामान वो लेके चले गए और कहीं वो बहुत ईमानदार, सबसे ईमानदार, इतिहास के सबसे ईमानदार प्रधानमंत्री उनको बता दिया इन delhi के बेशर्म दलालों ने। तो वो तो खैर छोड़ दीजिए, लेकिन हाँ मनीष जी, जो बड़ी अम्मा जो आज बता रही थी कि बड़ा ईमानदार और गवर्नर वर्नर, तो अब जरा इतिहास बताता हूँ। आज मनमोहन सिंह की विदाई हिंदुस्तान के एक पाप पाप की पचास साल के पारी की विदाई। पाप मैं कह रहा हूँ बहुत सोच समझकर, और अभी बताता हूँ मैं पाप क्यों कह रहा हूँ। ये पचास साल की पारी इस आदमी ने खेली है। अब पहले नौकरशाह के रूप में, बाद में राजनेता के रूप में, राजनेता के रूप में तीस साल से, हाँ इक्यानबे से समझिए दो हजार चौबीस साल, तैतीस साल राजनेता के रूप में और सत्रह साल नौकरशाह के रूप में, दिग्गज नौकरशाह के रूप में। ये छोटा मोटा मनीष जी आदमी बहत्तर तिहत्तर में हिंदुस्तान का चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर था, मुख्य आर्थिक सलाहकार। और आपको मालूम है उस समय इनकम टैक्स क्या वसूला जा रहा था, जो बताती है congress. और अभी का अभी तो मनमोहन सिंह जीवित हैं और उन्हीं की कस्में खा खा के कांग्रेसी दुआई देते कि मोदी लूटे ले रहा हो और जीएसटी अठारह परसेंट जीएसटी लग गया, लूट लिया। जरा मनीष जी कभी कोई जिक्र नहीं करता, खासकर इन ये जो पा, पांच से ग्यारह लगा के काजल लिपस्टिक बैठते हैं, इनको तो कोई लेने देना नहीं इससे। जरा पता करिएगा सन बहत्तर तिहत्तर में जिस समय माननीय अर्थशास्त्री महोदय मनमोहन सिंह देश के वित्त मंत्री हुआ करते थे, उस समय जो मैक्सिमम लिमिट थी इनकम टैक्स की, एक लाख के ऊपर अगर आपकी इनकम है सालाना तो आपको टैक्स देना था अस्सी परसेंट। और अगर आप एक से दो लाख के बीच में अस्सी परसेंट तो आप इनकम टैक्स आपसे ले लेती थी सरकार। और अगर आप दो लाख के ऊपर पहुँचे, अगर दो लाख के ऊपर आपकी इनकम है तो पचासी परसेंट तो पचासी परसेंट इनकम टैक्स आप देते थे। और उसमें जो दुनिया भर के सरचार्ज लगा रखे थे, ये सरचार्ज, वो सरचार्ज, उसको मिलाकर वो इनकम टैक्स आपको देना पड़ता था करीब करीब बानबे परसेंट, यानी सौ रुपए आप जो कमाते थे तो बानबे रुपए सरकार ले लेती थी ये congress और उन, ये rahul gandhi की दादी, जो बता ना मेरे बाप दादों ने तो जरा इस बताता हूँ तो और ये मुख्य आर्थिक सलाहकार यही महाशय हुआ करते थे माननीय मनमोहन सिंह। और सन और जरा एक और कारनामा इनका सुनिए, कितने काबिल है, जिनको जो बड़ी अम्मा आज काबिल के बारे में बता रही थी कि बड़ा काबिल था तो जिस समय बात सन तिहत्तर में आदमी मुख्य आर्थिक सलाहकार था तो मनीष जी महँगाई दर जो है जिसको इन्फ्लेशन रेट कहते हैं बाईस परसेंट, सन तिहत्तर, चौहत्तर में बीस परसेंट और पचहत्तर जब जिस समय इमरजेंसी लगाई है उस समय इन्फ्लेशन रेट था पच्चीस परसेंट। तो महँगाई कहाँ थी, इसीलिए वो मनोज कुमार की पिक्चर का गाना आज भी बड़े उससे सुना जाता है, जिसमें कहते थे कि बाकी कुछ बचा तो महँगाई मार गई, वो कव्वाली आज भी उतनी लोकप्रिय जितनी उस समय हुई थी, तो ऐसे नहीं हो गई थी। ये ये पच्चीस पच्चीस बीस बीस परसेंट ये मनमोहन सिंह की काबिलियत का एक नजारा था। तो ये ये जो गा रहे हैं, अब मैंने देखा कि delhi दलाल भी लगे हुए थे, ऐसा आँसू बहा रहे थे कि बहुत धरती का महान अर्थशास्त्री भारत से विदा हो गया, जिसे संसद से नहीं भारत से विदा हो गया, इस तरह की बात कर रहे थे। टैक्स रेट मैंने बताया मनीष जी, जब ये पचासी सत्तासी में जिस समय rbi का गवर्नर था बयासी से पचासी, उसके बाद पचासी सत्तासी योजना आयोग का उपाध्यक्ष रहा, तो उस समय आपकी gdp की दर जो थी वो तो थी छह परसेंट और महँगाई की दर थी सात परसेंट, यानी अगर आप ग्रोथ की बात करिए तो माइनस वन, माइनस वन में ग्रोथ भारत की उस समय थी। और जो सबसे बड़ा जिस जो कालखंड इसका सुनहरा लिखा जाता है, जिसके लिए मेरे ख्याल से delhi के कुछ दलालों और कुछ दलालनियों मेरे ख्याल सती हो जाए इसके ईमानदारी को लेके, इसकी काबिलियत को लेके, जरा उनका वो वो किस्सा समझ लीजिए एक उदाहरण से समझ में लोगों की आ जाएगा कि कितना काबिल ये आदमी था कि जिस समय, जबकि वो एक तरह से नरसिंहा राव को उसका सही योगदान मिलना चाहिए कि इक्यानबे से छियानबे मनीष जी जिस समय ये आदमी वित्त मंत्री था इस देश का, तो जिस समय ये इक्यानबे में ये वित्त मंत्री बना उस समय भारत की gdp थी 360 बिलियन डॉलर की, और जब छह साल पाँच साल बाद ये 1996 में विदा हुआ तो भारत की gdp हुई तीन सौ चौरासी बिलियन डॉलर, यानी पाँच साल में करीब करीब 24 बिलियन डॉलर भारत की gdp बढ़ी थी पाँच साल में, ये इनकी काबिलियत बता रहा हूँ। और उसी उसी पाँच साल में इक्यानबे में चीन की जो थी वो भी बनी, मतलब इक्यानबे में हम भी 360 बिलियन डॉलर पे थे और चीन भी 360 बिलियन डॉलर पे था, और हम 360 से बढ़ के तीन सौ चौरासी बिलियन डॉलर पहुँचे, चौबीस, चौबीस बिलियन डॉलर बढ़े। और आपको ताजुब होगा कि मनीष जी, जो चीन की gdp थी वो 360 से बढ़ के आठ सौ चौसठ बिलियन डॉलर पहुँच गई। यानी जब हम हाँ, ये पाँच साल में जब मनमोहन सिंह पता नहीं कौन सी खेती कर रहे थे, चौसठ बिलियन डॉलर बढ़ी थी, तो चीन की gdp 504 बिलियन डॉलर बढ़ी थी। तो इस ये खेल ऐसे नहीं था। अब ये ये जो असली खेल है, मैंने कहा ना सबसे महत्वपूर्ण तो यही हिस्सा है कि चीन के आगे सरेंडर थे, चीन के, चीन से बिके हुए थे, जबकि इक्यानबे में हम और भारत और चीन एक मुहाने पे आके खड़े थे। नरसिंहा राव ने सारी मार्केट के दरवाजे खोल दिए थे। तो ऐसा कौन सा करिश्मा हो गया कि चीन 500 बिलियन डॉलर बढ़ा और हम बढ़े पांच पांच साल में चौबीस बिलियन डॉलर। तो ये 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 इनकी मैं काबिलियत के मैंने नमूने कुछ बताए। और एक और मनीष जी की ये आदमी 2004 में प्रधानमंत्री क्यों बनाया गया था, ये इसका रहस्य कभी कोई मतलब जिक्र ही नहीं होता कि वो, वो और इसको इसने खुद बताया हो तो प्रणब मुखर्जी से इसने खुद ही कहा कि मैं मुझसे काबिल ज्यादा तो प्रणब दा थे, लेकिन सोनिया मुझको बनाना चाहती थी। क्यों बनाना चाहती थी? ये तो इसका रिपोर्ट कार्ड है जो मैंने अभी आपको पढ़ के सुनाया, चाहे जाके चेक कर लीजिए गूगल में। उसका कारण था मनीष जी कि इक्यानबे में जब नरसिंहा राव ने इसको बनाया वित्त मंत्री, तो जो पहला बजट, याद करिए कि उस समय क्या हालत खराब थी कि भारत गिरवी, सोना गिरवी रख के आया था, और पहले बजट में इसने एक प्रस्ताव रखा था कि राजीव गांधी फाउंडेशन को, जिसका सब कुछ गांधी परिवार उसमें होता है, कि अगले पांच साल में राजीव गांधी फाउंडेशन को सरकार 100 करोड़ रुपए देगी, 100 करोड़ रुपए। और ये 1991, आज से 33 साल पहले, यानी आज की तारीख में हजारों करोड़, हजारों करोड़, उस समय सोना जो था तीन साढ़े तीन हजार रुपए तोला हुआ करता था, आज तिरसठ हजार रुपए तोला है। तो अगर आप उसको 20 गुना भी मान लीजिए तो दो हजार करोड़, दो हजार करोड़ रुपया ये इसने प्रस्ताव दिया था। और ये जो नरसिंहा राव की लाश को congress के दफ्तर के अंदर नहीं जाने दिया और delhi में नहीं जलाने दिया, वो कहानी इसी मन, मनमोहन सिंह की करतूत में छुपी हुई है। और इसीलिए उसने विरोध भी नहीं किया जब नरसिंहा राव की लाश अपमानित की गई, क्योंकि जब वो 100 करोड़ रुपए का प्रस्ताव बना के पहुँचा तो नरसिंहा राव ने मना कर दिया और जबरदस्त विरोध इसका हुआ। तो ये वो ये 100 करोड़ दान तो नहीं कर पाया, लेकिन सोनिया के इसके नंबर बढ़ गए।
कि यार ये तो वित्त मंत्री रहते हुए जब बुरी हालत है इस देश की, तब ये सौ करोड़ रुपया दान कर रहा तो ये प्रधानमंत्री बन जाएगा तो कैसा दान करेगा? तो जब ये प्रधानमंत्री बना तो इसने रेन कोट पहन के दस साल नहाया, जिसको प्रधानमंत्री मोदी ने बताया। तो ये इसके ये खेल हैं। और आज मैं देख रहा था कुछ ऐसे दलाल आँसू बहा रहे थे कि बड़ा महान, बड़ा सीधा, बड़ा ईमानदार व्यक्ति अब राजनीति से विदा हो गया। तो कतई नहीं, सन तिहत्तर का मैंने गिनाना शुरू किया तो एक पाप जो पचास साल तक इस ग्रहण बन के इस देश की अर्थव्यवस्था को चाटता रहा, दीमक की तरह चाटता रहा, उससे आज देश को मुक्ति मिली। हालाँकि मुक्ति तो प्रधानमंत्री मोदी ने 2024 में ही मुक्त कर दिया था कि अब जाओ फ्री हो जाओ, जो तुम्हें करना करो, लेकिन आज आधिकारिक तौर पर लिखा पढ़ी में मुक्ति हो गई। अब ये राज्यसभा में भी नहीं रहेगा। इसने इसने तीन चार बार बड़े बड़े अभद्र और उल्टे सीधे कमेंट भारत सरकार की अर्थनीति और भारत के वित्त मंत्री और भारत की वित्त मंत्री और भारत के प्रधानमंत्री उनके खिलाफ इसने किए इस बुढ़ापे में भी, क्योंकि इसकी करतूतें वही है जो मैंने आपको गिनाई सन तिहत्तर से 2024।
सर, मनमोहन सिंह को मतलब आपने बहुत बेहतरीन तरीके से इसकी व्याख्या की। मानवीय आधार पे भी यदि देखें, आप चूँकि नरसिम्हा राव को याद करते हैं, जिस व्यक्ति ने इसको बनाया, मतलब इस आदमी में तो मानवीय संवेदना नामक चीज नहीं थी, इसके बावजूद इसका महिमा मंडन congress ने किया। congress को जब कभी इच्छा हुई सोनिया गांधी ने इसको इस्तेमाल किया। कई जगह लगा कि एक एकदम घरेलू नौकर की तरह आदमी खड़ा रहा। इस आदमी ने भारत के प्रधानमंत्री पद की गरिमा को भी कहीं का नहीं रखा। जब मन, आपको याद होगा जब नरसिम्हा राव कहते हैं कि मैं भी सोनिया जी की बहुत बात मानता था, लेकिन मुझे लगा एक नरसिम्हा राव तो मान सकता है, लेकिन भारत का प्रधानमंत्री ऐसा आदेश पालक नहीं हो सकता। इस व्यक्ति ने आपकी नजर में भारत के प्रधानमंत्री का कितना सम, के पद का कितना सम्मान बढ़ाया, और मानवीयता के आधार पे ये आदमी जो इतना अपने आप को बड़ा सौम्य बनाए रखा, मानवीयता, ये दोनों पक्ष को आप किस रूप में देखते हैं?
मनीष जी, मैं इस आदमी से एक हजार गुना ज्यादा बेहतर प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल को मानता हूँ कि उन्होंने भी कुछ स्वाभिमान के साथ वो, वो लोग रहे, बड़े छोटे छोटे कालखंड के लिए रहे या चार महीने के लिए चंद्रशेखर रहे, वो इससे ज्यादा बेहतर सम्मान से, स्वाभिमान से रहे। इस आदमी ने तो उस प्रधानमंत्री पद का जो स्वाभिमान होता है, जो सम्मान होता है, उसको रौंद दिया। जरा अब ये बहुत हमारे यहाँ तो बड़े अलग विमर्श रहता है पब्लिक आम आदमी का कि जरा गौर करिए कि जिस समय नरसिंहा राव की लाश को delhi congress के अंदर दफ्तर के अंदर नहीं जाने दिया गया, सड़क पर खड़ी रही वो लाश एक आधे घंटे वो गाड़ी, और उसके बाद delhi में उसका दाह संस्कार नहीं होने दिया, केवल सोनिया गांधी की जिद के कारण, एक इटालियन कारण, तो ये आदमी गूँगा बना रहा।
इस आदमी की कोई औकात नहीं थी, टके का तीन था ये। इस आदमी को देश का वित्त मंत्री बना के अगर किसी आदमी ने सम्मान दिया था तो नरसिंहा राव ने दिया था। इस आदमी को राजनेता किसी ने बनाया था तो नरसिंहा राव ने बनाया था। और जिसके लिए इसको बड़ा महिमा मंडित किया जाता है कि वो उदारीकरण और लिबरलाइजेशन, तो उस दौर की जरा अब अखबारें पढ़िए, किताबें पढ़िए, रिपोर्टें पढ़िए कि वो बदौलत नरसिंहा राव के थे। नरसिंहा राव ने कहा था सारा जहर पी लूंगा लेकिन देश को निकालना है तो इसको लागू करो उदारवाद की नीति। और ये कितना काबिल था कि वो, वो मैंने अभी आपको बताया कि उसी दौर में 360 बिलियन पे हम और 360 बिलियन पे चीन, और चीन बढ़ा 500 बिलियन डॉलर और हमको बढ़ाया इसने 24 बिलियन डॉलर। तो ये इतना अकर्मण्य, इतना नाकाबिल आदमी, और उसके जिसने इसको राजनेता बनाया, एक तरह से इसका पॉलिटिकल कैरियर का जन्मदाता, वो इस उसकी लाश को ये अपमानित होते हुए देखता रहा, ये गूंगा बना रहा। तो ये तो है इसका मान सम्मान स्वाभिमान जो प्रधानमंत्री कुर्सी के पे बैठते बैठने के बावजूद शून्य पे था। और ये ईमानदार कितना था तो वो मैंने बताया कि वो तो आरटीआई की रिपोर्ट में जाहिर होगा कि जिस समय रिटायर हो गया तो लुटिया थरिया थाली चम्मच बतौर कालीन और लैंप पोस्ट ये सब उठा के ये ले गया अपने साथ, जो कायदे से इसको नहीं ले जाना चाहिए था। तो ये इतना ईमानदार था ये।
इसीलिए इसको समझना बहुत जरूरी, चूंकि आज बहुत महिमा मंडन हो रहा था ईमानदारी की, नैतिकता की, तो इतिहास मनमोहन सिंह को कैसे याद रखेगा, इसलिए सतीश जी का ये विश्लेषण सुनना बहुत जरूरी था।